Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. तो अभी हम लोग जैसा आप जानते हैं Sympathomimetic agents पढ़ रहे थे। आइए उसका दूसरा पार्ट में चलते हैं, that is indirect acting drugs. अपन को नाम से ही क्या समझ में आ रहा है, ये ड्रग सीधी तरह से काम नहीं करेंगे, है ना। ये ड्रग क्या करेंगे, कोई ना कोई तरीके से नॉर एड्रीनालिन को रिलीज करवाएंगे, लेकिन कैसा, धीरे धीरे स्लोअर रेट में और लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, मतलब लंबे समय तक के लिए। ये ड्रग सीधे सीधे रिसेप्टर से नहीं जुड़ेंगे, कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि जिससे न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो और फिर वो ड्रग से रिसेप्टर की ओर जाके जुड़े। जैसे देखिए अभी तक हम क्या जानते थे, ये रिसेप्टर है, ये ड्रग आया, ये डायरेक्टली अटैचमेंट हो गया, ये सब डायरेक्ट एक्टिंग थे। अब ये वाले जो ड्रग हैं ये किस प्रकार से काम करेंगे, ये रिसेप्टर है तो इसमें खुद आके इस प्रकार से नहीं जुड़ेंगे, ये बॉडी में जाएंगे, न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज करेंगे, वो न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो इस ड्रग के साथ रिएक्ट होगा। जैसे ये आपका ड्रग था, ये गया अंदर बॉडी के, न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज किया, अब ये न्यूरोट्रांसमीटर आया, वो इस रिसेप्टर से जुड़ा और अब आपको एक्शन मिला। तो ये इनडायरेक्ट एक्टिंग है, सीधी तरीके से ये न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज कराते हैं और फिर वो न्यूरोट्रांसमीटर सीधी तरह से जाके रिसेप्टर के साथ जुड़ता है और एक्शन मिलता है। जबकि डायरेक्ट एक्टिंग वाले क्या करते थे, रिसेप्टर पर खुद बैठ जाते थे जाकर के। तो ये हो गए आपके इनडायरेक्ट एक्टिंग। इसमें पहला एग्जाम्पल है आपका हाइड्रोक्सी एम्फेटामीन, इसका सिनोनिम भी वही है हाइड्रोक्सी एम्फेटामीन। यहाँ पर आप देखिए स्ट्रक्चर को ध्यान से, तो स्ट्रक्चर में आप अगेन सिमिलर चीज़ें ही पाएंगे कि फिनाइल ग्रुप है, दो कार्बन वाली इथाइल चेन है और फिर अमीनो ग्रुप है, है ना। तो एक OH लगा इसलिए इधर पर हमने नाम फिनॉल यूज किया है। ये भी क्या है, वाइट है या ऑफ वाइट क्रिस्टल पाउडर है, वाटर में फ्रीली सॉल्यूबल है। ये क्या करता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका किस प्रकार से है कि ये डायरेक्ट सी एन एस को स्टिम्युलेट नहीं करता, ये हमारी बॉडी में नॉर एड्रेनालिन को रिलीज कराता है। नॉर एड्रेनालिन रिलीज होता है, फिर वो आगे अपना रिसेप्टर के साथ जुड़ जाता है और फिर आपको आगे जो भी डिजायर्ड फार्माकोलॉजिकल एक्शन है वो अचीव हो जाते हैं। इसका स्टोरेज क्या है, सिमिलर स्टोरेज है, well closed air tight container, protected from light. Use किया है जो हमारी आई के अंदर प्यूपिल नाम का ऑर्गन होता है उसके डायलेशन में, मतलब उसको फैलाने के लिए इस ड्रग का यूज़ किया जाता है। और ये देखने के लिए कि हमारे आई के अंदर जो नर्व्स हैं उनमें कोई डैमेज है क्या, तो diagnosis of damage of eye nerves.
इसी कैटेगरी में इनडायरेक्ट एक्टिंग के अंदर जो दूसरा ड्रग है that is known as pseudo ephedrine. Pseudo मतलब झूठ, तो एक ऐसा इफेड्रिन जो इफेड्रिन होना प्रिटेंड करता है आपके सामने। इसका दूसरा नाम है इफेड्रिन। ये एक प्रकार का ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर है। ऑप्टिकली एक्टिव आइसोमर है मतलब इसका प्लस फॉर्म होगा और माइनस फॉर्म होगा। यहाँ पर आप स्ट्रक्चर देखिए, ये एक स्टार बना है, इसका मतलब है यह यह कार्बन एक कायरल कार्बन है। तो आपके एफेड्रिन के स्ट्रक्चर में, स्यूडो एफेड्रिन के स्ट्रक्चर में दो दो कायरल कार्बन होते हैं, है ना। I U P A C name again आप देख सकते हैं, एक बेंजीन रिंग है, दो कार्बन है, एन एच है, है? सिमिलर स्ट्रक्चर है। ये भी आपका व्हाइट क्रिस्टलाइन पाउडर है, वाटर में सॉल्यूबल है। इसका काम क्या है, अल्फा और बीटा दोनों रिसेप्टर को स्टिम्युलेट करना, साथ ही साथ सी एन एस को भी स्टिम्युलेट कर देता है। इसको भी आप कहाँ रखते हैं, well closed air tight container, protected from light में। इसका यूज है अगर ब्रोंकियल्स में या नेजल रूट पे डीकंजेशन है तो उसके ट्रीटमेंट, जिसको हम साधारण भाषा में क्या बोलते हैं कि जाम हो गया, नाक जाम हो गया, तो डीकंजेशन वाला कंडीशन जो है उसके ट्रीटमेंट में। और दूसरा वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर की तरह ये यूज होता है। अब आपकी जो थर्ड ड्रग है इसी कैटेगरी में, that is propyl hexidine, है ना। इसका नेम सिनोनिम भी प्रोपाइल हेक्सीडाइन ही है। यहाँ पर आप देखिए, एक ये आपकी बेंजीन की यानी कि एरोमेटिक रिंग हो गई, फिर ये आपका दो कार्बन्स हो गया और ये एन हो गया, है ना, अमीनो। ये आपका एक कलरलेस क्रिस्टलाइन सॉलिड है और जो कि आपके ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में, यानी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के अंदर आप किसको कंसीडर करते हैं, बेंजीन, इथेनॉल, मिथेनॉल, सभी को, इन सब में ये आपका फ्रीली सॉल्यूबल। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन समझिए ये कैसा है। देखिए ये हमारी बॉडी में क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर जो डोपामीन है या जो नॉरएपिनेफ्रिन है या जो सेरोटोनिन है, इन सब न्यूरोट्रांसमीटर के रिलीज को रिवर्स कर देता है, उल्टा कर देता है, और साथ ही में मोनोअमीन के रिलीज को बढ़ा देता है। तो इस प्रकार से आपका जो रिसेप्टर है उसकी एक्टिविटी बढ़ जाती है, यानी कि डोपामीन, नॉरएपिनेफ्रिन और सेरोटोनिन के ट्रांसपोर्ट को ये क्या कर देता है, रिवर्स कर देता है, उल्टा देता है, और साथ में मोनोअमीन के रिलीज को बढ़ा देता है। तो मोनोअमीन का रिलीज होता है तो हमारा जो रिसेप्टर है वो ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और उसके बाद आपको डिजायर्ड फार्माकोलॉजिकल एक्शन मिल जाता है, है ना। इसको भी आप वेल क्लोज एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करते हैं। इसका यूज है वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, साइकोस्टिम्यूलेंट इफेक्ट, मतलब जब साइकोलॉजिकली डल फील हो वो केस में ये स्टिम्युलेशन का काम करता है और साथ में नेसल कंजेशन से रिलीफ प्रोवाइड कर देता है, यानी कि वही जो नाक जाम वाली जो कंडीशन आप बोलते हैं उसमें रिलीफ प्रोवाइड कर। देखिए नेक्स्ट जो कैटेगरी है आपकी that is known as mixed acting drug. Mixed acting अपन को नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये दो प्रकार का एक्शन देगा, इसीलिए हम लोग इसको डुअल एक्टिंग भी बोलते हैं। ये ड्रग्स क्या करते हैं, ये डायरेक्टली एक्टिंग में भी काम कर जाते हैं, इनडायरेक्टली एक्टिंग में भी काम कर जाते हैं। तो इसमें जो एक ड्रग आपका पहला ड्रग है that is ephedrine. Ephedrine नाम का जो ड्रग है इसका सिनोनिम है एपीप्रेस, है ना, और ये इसका स्ट्रक्चर है। इसमें आप देखिए एक अनसब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, है ना, ये वाला पोर्शन, फिर आपका ये दो कार्बन की चेन और ये अमीनो की चेन। ये दिखने में कैसा होता है, ये वैक्सी सॉलिड होता है, यानी कि जैसा वैक्स दिखता है वैसा दिखेगा ये, और क्रिस्टल के फॉर्म पे होता है। इसका एक पर्टिकुलर ऑर्डर होता है, वाटर, इथेनॉल और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में ये प्रॉपर सॉल्यूबल होता है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कैसा है, ये आपके दोनों अल्फा और बीटा दोनों रिसेप्टर के साथ एगोनिस्ट इफेक्ट देता है, साथ में नॉर एड्रेनालिन के रिलीज को भी बढ़ा देता है और सी एन एस को भी स्टिम्युलेट कर देता है, यानी अल्फा बीटा रिसेप्टर दोनों से जुड़ेगा, सी एन एस को बढ़ा देगा, नॉर एड्रेनालिन को बढ़ा देगा। इसको हम लोग रखते हैं well closed air tight container में। लाइट एक सबसे पहला यूज है इसका इनवॉलेंट्री यूरिनेशन एट नाइट, यानी कि जो बच्चों को इनवॉलेंट्री यूरिनेशन हो जाता है नाइट में, वो वहाँ पर भी यूज होता है। साथ में इसका यूज एक जगह और होता है that is dilation of the pupil, यानी कि आईज के उसको फैलाने के लिए। तो यानी फ्रॉम आपके जितने भी इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं उससे लेकर के वॉलेंट्री एक्शंस तक ये सब में आपको हेल्प करता है। इसके बाद कोल्ड, हाइपोटेंशन, ऐसी ट्रीटमेंट में भी यूज़ होता है, ब्रोंकियल स्पैज्म और एस्थमा में भी यूज़ होता है, और नेसल डिकंजेशन में। नेक्स्ट जो ड्रग है हमारा that is मेट्रामिनॉल। इसका और एक नाम है एरामाइन। यहाँ आप देखिए फिर से ये फिनॉल रिंग हुई, ये दो कार्बन, अगेन नाइट्रो ग्रुप, है ना। तो ये वाले ड्रग में हम लोग इनसॉल्युबल है ईथर में, इथेनॉल में सॉल्यूबल है और वाटर में कम्प्लीटली सॉल्यूबल है। इसका भी काम क्या है, अल्फा और बीटा दोनों रिसेप्टर से जुड़ना और नॉर एड्रेनालिन के रिलीज को बढ़ाना। फिर ये air tight well close container में रखा जाता है। इसका काम है कार्डियक आउटपुट, यानी हार्ट को अच्छा आउटपुट इन्हेंस करना और ब्लड प्रेशर को भी इन्हेंस कर देना। साथ में अगर ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा तो हाइपोटेंशन भी ठीक होगा, तो ट्रीटमेंट ऑफ हाइपोटेंशन स्टेट। तो ये थे हमारे कुछ ऐसे ड्रग्स स्टूडेंट्स जो आपके डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट एक्टिंग के अंदर थे, फिर कुछ हमने देखे जो मिक्स्ड भी थे, है ना। तो यहाँ पर हमारा सिंपैथोमिमेटिक एजेंट सारा कंप्लीट होता है। अगर आपको ये नोट्स चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप Solution Pharmacy डाउनलोड करें। एंड I hope आपको ये कंटेंट समझ में आया होगा। Thank you so much.